नमस्कार दोस्तों, चंपारण कॉम्पिटिटिव क्लास में आप सबका स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। देखिए, आज से एक टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रहा है। ये जो टेस्ट सीरीज चलेगा, कोई भी एग्ज़ाम में जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होता है जिसमें gs का पाँच से सात बार जो भी प्रश्न पूछा गया, यानी कि बार बार जो प्रश्न पूछा जाता है, उस पर हम लोग डील करेंगे, उस पर हम सब डिस्कस करेंगे। एक हज़ार ऐसे प्रश्न को चिन्हित किया गया है जो आपके एग्ज़ाम में बार बार पूछा जाता है। अभी तक जितने भी एग्ज़ाम हो, स्टेट हो, सी टेट हो, bihar pulish हो, bihar si हो, या कोई यूपी पुलिस हो, यूपीएसआई हो, या ssc सीजीएल हो, या ये सब एग्ज़ाम से प्रश्न लिया गया है जो बार बार आपके एग्ज़ाम में पूछा जाता है। ऐसे प्रश्न मात्र एक हज़ार है और आपके कोई भी एग्ज़ाम आप देने जाते हैं उसमें ऐसे प्रश्न का संख्या देखिएगा तो यदि पचास gs पूछा जाता है तो उसमें पैंतीस gs आपका इसी सबसे रिवीजन बार बार पूछा जाता है, हूबहू यही प्रश्न रहेगा। ऐसे प्रश्न को हम चिन्हित किए हैं जिसका संख्या एक हज़ार है और उसको प्रतिदिन हम आप सबके बीच लेकर आएंगे और एक सीरीज चलेगा जिससे आप कोई भी एग्ज़ाम देने जाएंगे, केवल यही यदि एक हज़ार gs पढ़ के जाते हैं तो यदि पचास प्रश्न पूछा जाता है तो उसमें मैक्सिमम मिनिमम भी आप बना के आइएगा या मैक्सिमम तो चालीस आप बना लीजिएगा, थोड़ा सा करेंट वगैरह देख लीजिएगा तो पचास में पचास हो जाएगा। इसलिए ये एक हज़ार जो प्रश्न है विभिन्न एग्जाम का है, हर प्रत्येक एग्जाम से सीजीएल हो, एचएसएल हो या एमटीएस हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, सभी एग्जाम एस टेट हो, सी टेट हो या bihar pulish हो, बिहार पॉलिटेक्निक हो, सभी एग्ज़ाम से प्रश्न लिया गया है। जो प्रश्न बार बार प्रत्येक एग्ज़ाम में पूछा जाता है उसी सब का प्रश्न का एक कलेक्शन हम तैयार किए हैं। इसमें एक हज़ार प्रश्न तैयार हुआ है और उसको हम टेस्ट सीरीज के माध्यम में आप लोगों के समक्ष उपस्थित हूँ। चलिए, आज पहला टेस्ट सीरीज चलेगा। चलिए, पहला प्रश्न है, मिड नाइट्स चिल्ड्रेन के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा सलमान रश्दी। सलमान रुश्दी, ठीक है। मिडनाइट चिल्ड्रेन के रचयिता कौन है? तो सलमान रश्दी, बहुत बार पूछा गया है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ को किसने बनवाया था? ये भी बार बार पूछा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय। चलिए अगला प्रश्न देखिए, राष्ट्रपति भवन कहाँ स्थित है? राष्ट्रपति भवन कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा रायसीना हिल। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इंडियन सुपर लीग किससे संबंधित है? ये पूछा गया, उसमें ऑप्शन दिया रहेगा, तो इसका आंसर होगा हॉकी से संबंधित है ऑप्शन के अनुसार। चलिए अगला प्रश्न है पाँच नंबर, विश्व शांति स्तूप कहाँ स्थित है? विश्व शांति स्तूप कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा राजगीर में है। विश्व शांति स्तूप राजगीर में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारी जल का उपयोग डैश के रूप में होता है। भारी जल का उपयोग किस रूप में होता है? तो भारी जल का उपयोग मंदक के रूप में होता है, इसका आंसर हो जाएगा। ये बार बार पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा शासक सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को अपना, अपनी राजधानी बनाया था? उस शासक का नाम बताना है, बहुत बार पूछा जाता है। तो इस शासक का नाम हो जाएगा उदायन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीच ब्लेड अयस्क में मुख्य तत्व पाया जाता है, या आपसे ये भी पूछ सकता है कि पिच ब्लेंड किसका अयस्क है या मुख्य तत्व पाया जाता है, तो ये हो जाएगा यूरेनियम का, यूरेनियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता डैश युग से संबंधित है। सिंधु घाटी सभ्यता किस युग से संबंधित है? तो ये हो जाएगा कांस्य युग से। अगला प्रश्न देखिए, भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान है। भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान का नाम बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा परमवीर चक्र, परमवीर चक्र। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पंचतंत्र के लेखक हैं। पंचतंत्र के लेखक कौन है? पंचतंत्र पुस्तक का नाम है, इसके रचयिता कौन है या लेखक कौन है? तो ये हो जाएगा विष्णु शर्मा, विष्णु शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रेफाइट और हीरा डैश के अपरूप है। ग्रेफाइट और हीरा कार्बन के अपरूप है। ये जो भी प्रश्न कराया जा रहा है बार बार प्रत्येक एग्जाम में पूछा जाता है। सभी एग्जाम में यदि मिला दिया जाए तो पाँच से दस बार पूछा गया है प्रत्येक क्वेश्चन। यदि यही एक हज़ार प्रश्न है उसको आप सब क्लियर कर लें तो कोई भी एग्जाम में आप जाइएगा नब्बे प्रतिशत प्रश्न बना के आप आइएगा gs का। चलिए अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आठ मार्च। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विद्यासागर सेतु किस नदी पर है? अगला प्रश्न है, विद्यासागर सेतु किस नदी पर है? विद्यासागर सेतु किस नदी पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा हुगली नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, Kalpakkam nuclear power plant dash में स्थित है। कल्पक्कम न्यूक्लियर पावर प्लांट किस राज्य में स्थित है या किस जगह पर स्थित है, ये भी आपसे पूछा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, तमिलनाडु। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है, धन विधेयक केवल डैश में पेश किया जाता है। धन विधेयक कहाँ पर पेश किया जाता है? धन विधेयक का चर्चा है, यानी कि केवल लोकसभा में पेश किया जाता है, लोकसभा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह नंबर, जयगढ़ का किला डैश में स्थित है। जयगढ़ का किला कहाँ स्थित है? जयगढ़ का किला बीकानेर, बीकानेर में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं। फादर ऑफ ज्योमेट्री किसे कहते हैं? फादर ऑफ ज्योमेट्री किसे कहते हैं? फादर ऑफ ज्योमेट्री न्यूक्लियोड को कहते हैं। यूक्लियोड बोलिए, यूक्लियोड, यूक्लियोड को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शहर का प्रथम नागरिक होता है। शहर का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो मेयर होता है। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है आपके एग्जाम में। अगला प्रश्न है, चंद्रहास तलवार किस मुख्य, चंद्रहास तलवार किसका मुख्य हथियार था? चंद्रहास के बारे में पूछा जाता है तो ये रावण का मुख्य हथियार था, रावण यूज करता था, रावण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जय जगत का नारा किसने दिया? जय जगत का नारा किसने दिया? तो जय जगत का नारा विनोबा भावे दिए थे, विनोबा भावे। बहुत बार पूछा गया है। जो भी ये मेरा सीरीज चलेगा, एक हज़ार प्रश्न का एक सीरीज तैयार किए हैं, जिसमें प्रत्येक क्वेश्चन भिन्न भिन्न एग्जाम में पाँच से दस बार पूछा गया है, अर्थात वह बार बार रिपीट होता है। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ये gs का टेस्ट सीरीज लगाएं, इसे आप अपने आप को देखें। धन्यवाद।